असामने कुमा यूट्यूब फैमली कैसे हैं आप सब उमीद है कि आप सब बिल्कुल हरियत से होंगी जी तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक रिका ब्रिजैलिन वेक्स की वीडियो बनाने जा रही हूं जो कि आपके लिए बहुत ही यूसफुल रहेगी और स्किन के लि बहुत नॉर्मन सा एक हीटर मैंने लिया है क्योंकि इसके लिए बहुत इनाफ है अब यह एक वेक्स के लिए मुझे अलग से एक हीटर रखना पड़ेगा इसको हम शुगर वेक्स की तरह अलग-अलग हर हीटर में नहीं रख सकते हैं शुगर वेक्स का तो यह सीन है ना उसे हम वाश कर लें तो वह बावल आकवा बिलकुल क्लेर हो जाता है यह एक थोड़ा केमिकल की तरह वेक्स है बहुत यह हार्ड होता है अभी मैं आपको वेक्स भी अन्बॉक्सिंग करके दिखाती हूं उसका क्या सीन है इसको भी मैंन सा आम वेक्स से बिलकुल डिफरेंट है आपको इसके लिए थोड़ा सा एक्सपिरियंस की ज़रूरत होगी तो आप इसे अपने प्राइवेट एरिया में जैसे अंडर आम्स वगरा में करने से पहले थोड़ा इसको बाजू वगरा पर करके थोड़ी इसकी प्रैक्टिस कर लें जैसे आपका हार्ट लेर हो जाए तो फिर आप इसे अंडर आम्स वगरा में अपने प्राइवेट एरिया में करने की कोशिश कीजएगा यह आप देख रहे हैं बहुत ज्यादा हार्ड है अब चुक्छे यह बहुत ज्यादा हार्ड है और इसको मैं हीटर में एड़न गरम होने के बाद बिल्कूल इसका क्रीमी सा लिक्वेट भन गया है इसको अच्छे से गरम करके लगाने अगर आप थोड़ा थंडा थंडा लगाने की कोशिश करेंगे हैर इतना भी गरम ना हो कि आपकी स्कें जलने लगे लेकिन यह बिल्कुल लिक्वेट हो जाना चाहि लेकिन इसमें यह है कि जितनी मोटी लेयर लगेगी उतना ही अच्छा वेक्स होगा यह वेक्स अप्लाई करने के बाद देखे मैं फिंगर्स के साथ इसको थोड़ा सा प्रेस करी हूं ताके वह बालों को अच्छे से ग्रिप कर ले उसके बाद हलका से नीचे से अपने उतार करना है और उसको खेंच देना है यह दिखे जहां पर बारीक वेक्स लगी थी वहां से वह अच्छे से क्लियर नहीं हुआ थोड़ा इसको जल्दी अप्लाई करना है क्योंकि अप्लाई करने के साथ ही ड्राय होता जाएगा यह दिखिए यह बिल्कुल जैसे बीन वैक्स औ बिल्कुल भी नहीं देखें चिपक रहा आप मैं इसको फिंगर्ज लगा रही हुँ तो यह बिल्कुल भी उसके साथ नहीं आ रहा निचे से थोड़ा से इसे हमने कर लेना और फिर इसको कहिंचना हमने यह देखिए यह इसने बालों को बिल्कुल क्लियर कर दिया अच्छ ये आपको वेक्स करने से पहले हमेशा कोई टेलकम लगाना चाहिए ताके जो अगर आपके स्कीन पर कोई ओयल है या कोई स्वेट बगारा है तो वो उसके साथ क्लियर हो जाए ये दिखे अब मैं ये स्ट्रिप लगा के आपको चेक करने के लिए दिखा रहे हूं कि ये इस ट्रिप के साथ नहीं उतरेगी पॉसिबल ही नहीं है और ये वी देख लें हैं यह मैंने बरीक लगाई तो ये नहीं उतरेगी ये दिखिएगा अब ये मेरी स्कीन को इस तरह से रैशिज हो सकते हैं मैं कोशिश करूँगी कि इसे नेल के साथ उतारने की लेकिन इसका कोई फाइदा निया आपने इस तरह बिल्कुल भी निकरनी थोड़ी थेक लियर लगानी है ताके वो असानी से उतर सके इसके साथ अपर लिप्स वगरा भी बढ़े अच्छे हो जाएंगे फेस पर याणि कि अगर आपके कोई थोड़ी बहुत बाल जाएं तो वो भी बहुत अच्छे से उतर जाएंगे इसको हूँ अच्छे से जो मैं दुबारी हूँ उस सी है कि बाल अच्छे से आपको हुआ है अगर आपको भी फ्रेश मिले तो अच्छी बात है इसको आपने उसके बाद स्किन पे अप्लाइ करना है क्योंकि यह अंटी ऑक्सिडेंट है तो फ्रेंड रुमीद करते हूं आपको यह मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी तो काइंडली आप मेरे चैनल को प्रेयर भी करें